पर सभी की निगार आने वालिा है दरसल 28 लोगसभा के स्पिकर का आठ चुना होना है लोगसभा द्यक्षपत के लिए इंडिया की तरफ से बीजेपी के सांसत आपको बदा दे कि अंडिया की तरफ से बीजेपी की जो सांसत है ओम विला, उमिद्वार है तो वहीं इंडिया गटबंदन की तरफ से कॉंगेस के वरिश सांसत के सुरेश ओमिदवार है आज सुबा 11 बजे स्पीकर पत के लिए वोटिंग होगी लोग सबा में संक्या बल सत्ता पक्ष यानि एंडिय के पक्ष में है 293 जो सीते हैं वो एंडिय की आई हैं जबकि 233 का सांस इंडिया बलॉक के पास है अब किसको कितना बहुमत मिलेगा ये मतदार के बाद पता लगेगा 11 बजे जब वोटिंग होगी चुनाओ होगा और आजाद भारत में ऐसा पहली बार हो रहा है जब लोगसभा के स्पीकर के लिए चुडा होने जा रहा है किस किस के बीच में मुकाबला है इनके पस्नलिटी के बारे में भी आप जा लेजे कौन है के सुरेश इंडिया बलॉक के लोगसभा स्पीकर के उम्विदवार इसके साथ साथ ओम बला जो पहले भी लोगसभा स्पीकर रहे है एंडिया के उम्मिदवार है लोगसभा स्पीकर के लिए और उनकी खासियत क्या रही ये भी आपको हमने इन ग्राफिक्स के जरीए बताया अब एंडिया के पास कितनी सीटे हैं 293 इंडिया के पास कितनी सीटे हैं 233 और आकड़ा बहुमत का कितना चाहिए जरा ये भी समझ लेजिए आकड़ा बहुमत का चाहिए 271 यानि कि 50 पीजी से जादा जिसके पास सीटे होंगी उसी गड़बंधन का उम्मीदवार स्पीकर चुना जाएगा 293 का जो आपको पूरा डाकेट दे रहे हैं वो भी अपने दर्शकों को बढ़ा रहे हैं कोडी कुनिल से के सुरेश आते हैं केरल के मविलेकारा लोकसभा सीर से सांसद हैं साल 1989 से लगातार वो सांसद चुनते आए हैं अब तक 7 बार वो सांसद रह चुके हैं 2012 से 2014 तक केनर में राज मंत्री भी थे ये के सुरेश का आपने प्रोफाइल देखा ओम बिल्ला आपको बढ़ा दे कि तीन बार से लगातार कोटा से जीत दर्श कराते हुए संसद पहुँच रहे हैं इस बात प्रेलाद गुंजल को जो की कॉंग्रेस के उम्मीदबात थे उनको पढ़कनी देकर संसद पहुँचे 1990 की परंपरा का उन्होंने तोड़ा चुकि कहा ये जाता था कि लोग सबाज स्पीकर अगर कोई बनता है उसके बाद वो संसद का रुक नहीं कर पाता है लेकिन वो जीत दर्च कर संसद पहुचे तो उस परंपरा को तोड़ा और आज एक और परंपरा तूट रही है स्पीकर के लिए चुनाओ भारत अराद में पहली बार होने वाला है तो भारत के संसद ये त्यास में ये तीसरा बॉका है जब लोग सबाज स्पीकर को लेका चुनाओ होगा एंडे गजबंदन की ओर से पूर लोग सबाज द्यक्ष ओम बिल्ला को दूसरी बार लोग सबाज स्पीकर बनाने की तयारी है जबकि कॉंग्रेस ने लोग सबाज स्पीकर पत के लिए आज बार के सांसद के सुरेश को प्रत्याश्ची बनाया है और इसी बात को लेकर अब जंग छिट चुकी है तो अगर बात ओम बिल्ला की करते हैं आपको बता दे कि के सुरेश की आपको हम बारे में बताएं ओम बिल्ला बीजेपी के वर्ष नेता है और के सुरेश केरल कॉंग्रेस के कारकारी अध्यक्ष रहे है ओम बिल्ला 2019 में भी स्पीकर थे तो के सुरेश 2012 से लिकर 2014 तक केंविर राज्यमंत्री रहे ओम बिल्ला दूसरी बार स्पीकर बन सकते हैं तो के सुरेश 1989 में पहली बार संसर बने ओम्बिला कोटा के बूणी से तीन बार के सांसर रहे हैं. तो के सुरेश के मवेलिकारा से आठ बार सांसर रहे. लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि महमत का नंबर ओम्बिला के पास है लेकि के सुरेश को विपक्ष है, इसलिए बैदान में उता रा ताकि B.J.P को मैसेज दि की मजबूत है आइए इस पर आपको एक खास लिपोर्ट दिखा देंगे मगर कन्वेंशन यह है कि डेप्यूटी स्पीकर ओपोजिशन को मिलना चाहेँ लोकतंत्र के मंदिर का स्पीकर कौन होगा किसके आदेश के बिना लोकसभा में पत्ता भी नहीं हिल सकेगा इसका इंतजार एंडिये के साथ पूरे इंडिया गट बंधन को है क्योंकि इस बार हर बार की तरह सर्व सम्मती से स्पीकर नहीं चुना गया है और चुनाब के जरी इसका फैसला किया जाएगा कि अधे दिन तक कभी भी लोग सभाके स्पीइकर का चुराओ कंडिशनल होता है QOG कंडिशन के साथ होता है क्या रेप्टी स्पीकर टैकरो तब हम स्पीकर के तुमारे को मदब करें और यह कौन कह रहे ये वो लोग कह रहे हैं जिन्होंने कॉंग्रेस की सरकार में तेलंगाना में स्पीकर भी अपना बनाया है और डिप्ती स्पीकर भी अपना बनाया है के सुरेश केरल कॉंग्रस के कारेकारी अध्यक्ष रहे है ओम बिल्ला 2019 में भी स्पीकर बने थी के सुरेश 2012 से 2014 तक केंद्रे राजमंत्री रहे ओम बिल्ला दूसरी बार स्पीकर बन सकते ही के सुरेश 1989 में पहली बार सांसत बने पूरे ओपजिशन ने कहा है कि हम स्पीकर को सपोर्ट करेंगे मगर कन्वेंशन ये है कि डेप्यूटी स्पीकर ओपजिशन को मिलना चाहे है राजनाथ सिंग जी ने कल शाम कहा था कि वो खारगे जी को कॉल रिटर्न करेंगे अभी तक राजनाज सिंग जी ने खारगे जी का call return नहीं किया है तो मोधी जी कह रहे हैं constructive cooperation हो और फिर हमारे नेता को insert करा जा रहा है यहां तक खारगे जी का प्रस्णा एक senior leader है मैं उनका सम्मान करता हूँ कल से लेकर आज तक उन्चे तीन बार हमारी बात भी तरसल विपक्ष डिप्टी स्पीकर के पद की demand कर रहा था और इसी के बाद ये तकरार भी शुरू हो गई कॉंग्रस का कहना है कि डिप्टी स्पीकर का पद विपक्ष को देने की परंपरा है हाला कि बहुत साफतोर पर NDA के साथ है पर इस पूरी तकरार के बीच सवाल ये है कि सरकार और विपक्ष की बीच सदन की पहली तक कर किसका होगा डिप्टी स्पीकर कॉंग्रस पार्टी ने अगर स्पीकर पद को चुनावती देने के लिए नामानकन पत्र बढ़ाया है तो ये अफसोस की बात है क्योंकि आज तक स्पीकर पद को लेकर के चुनाव नहीं हुआ है और जब बात किया कॉंग्रस के नेता आई थे और माने राजनाज सिंग जी, माने गर्यमंत्री, अमिच साथ जी और इंडिये के सारे लीडर्स हम लोग सब थे वहाँ कॉंग्रेस के नेता ने आकर के कंडिशन लगाया कि अब देफ्टी स्पीकर पोस्ट देने से तब हम स्पीकर को समर्थन करेंगे इंडिया ब्लॉग ने भी स्पीकर पद के लिए अपना उमिदवार खुशिब कर दिया है कुछ ऐसी ही तस्वीर लोग सबार स्पीकर के चुनाव की देखने वाली है इसके बावजूद बिना लड़े विपक्ष पीछे हटने के मूट में नहीं है होते के साथ 293 सांसदों का दम है तो राहुल गांदे के साथ 233 सांसद है और अदर 16 सांसद फिलाल किसी के साथ नहीं है अब एंडिया और इंडिया गठ बंधन की नजर उन 16 निर्दलिय सांसदों पर है जो एंडिया को 300 पार और विपक्षी गठ बंधन को मुकाबले में वनाए रख सकते हैं जो बेहत ही रोचक होने वाला है EMيرة Report, News 80 राहूल गांधी लोगसभा में नेता प्रतिपक्ष होंगे वेपक्ष होंगे राहूल गांधी लोगसभा में नेता प्रतिपक्ष होंगे राहूल गांधी लोगसभा में नेता प्रतिपक्ष होंगे विपक्ष के इंडिया गडबंदन ने राहूल गांधी को लोगसभा में नेता प्रतिपक्ष बनाने का फैसला किया है कॉंगरस अध्यक्ष मली काचुन खटगे के गर हुई इंडिया कटबंधन की बैचक में एफैसला लिया गया कि राहूल गांधी लोकसभा में नेताव विपाक्ष होंगे इंडिया कटबंधन की बैचक के बाद इसका एलान किया गया, कॉंगरस ते तक केसी विडू को पाल ने कहा कि राहूल का नाम प्रोटेम स्पीकर को बेज दिया गया है कॉछ दिनों पहले कॉंगरस वरकिंग कमिटी की बैचक के दौरान सर्व समती से राहूल गांधी को लोकसभा में विपक्ष का नेता बनाने की मांग उठी थी बैचक में कॉंगरस वरकिंग कमिटी के सदस्यों ने प्रस्ताप पारित किया था कि राहूल गांधी को लोकसभा में पार्टी का नेता नियुक्त किया जाना चाहिए राहूल गांधी ने इस प्रस्ताप पर सोचने का वक्त मांगा था